हाई फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल तो देखिए आज हम आपको बताएंगे डबल कलर के स्ट्रेटर डिजाइन सो यह डबल कलर की डिजाइन है आप इसे मल्टी कलर पे भी अपलाई कर सकते हो गाइज यह डिजाइन सुरू होगी बाए उल्टे की तरफ से रॉंग अपटि की तरफ से डिजाइन सुरू होगी आप चाहें मल्टी कलर में बना लो आप चाहें डबल कलर में बना लो तो यह हम बनाएंगे डबल कर दो देखिए कलर यहां पर हमने अटैज कर लिया लगा लिया यहां रेड़ वाइट में बना हैं आपके इच्छा आप अपने तो राइड ओर उल्टे की तरफ से डिजाइन को सुरू होगी उल्टे की तरफ फस्स रो रांग साइट पहली सल आए उल्टे की तरह तो कलर को चेंज किया एंड सारे फंदे को हम ऐसे उल्टा-उल्टा बनकर कंप्लीट करेंगे तो अभी तक आप हमें मारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्रीज चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए क्योंकि हम ऐसे अपने चैनल पर बहुत ही सुंदर सुंदर डिजाइन बेबी बॉय गर्ल कार्डिगन लेडी जैकेट कैप सॉक्स सब कुछ बताया हुआ है डाला हुआ है जो गाइस डिजाइन में आ पहली सलाई जो है वह हमारी कंप्लीट हो गई अब आए दूसरी सलाई एक कलर से हम चार सलाई बनाएंगे एक कलर से दो सलाई तो यह हम बनाएंगे दो सलाई तो पहले कंप्लीट कर लिए उल्टे की तरफ दूसरा हम बनाएंगे सीधे की तरफ अब पहले फंदे को स्लिप करेंगे ध्याल से लेखिएगा, पहले ऐर दूसरे ऐर दूसरे ऐर दूसको हम उल्टा भूनेंगे ठीक है अब इतके बाद देखिए एक दू तीन तीन फाना हमने शनींप किय एक फन्दा हम भूनेंगे एक दो तीन तीन फंदा हम स्लिप किये एक फंदा हम बुनेंगे हो गया तो दूसरी सलाई मारी complete हो गई अब देखिए थर्ड रो तीसरी सलाई तीसरी सलाई में हम यहाँ पर color को change करेंगे red color अपना लगाएंगे अब तीसरी सलाई को हम पूरा उल्टा उल्टा बुनकर कम्प्लीट करेंगे ऐसे थर्ड रो रॉंग साइड सारे फंदे को हम ऐसे उल्टा उल्टा बुनकर कम्प्लीट कर लेंगे बहुत इजी डिजाइन है फ्रेंड से बहुत ही easy design आप जैसे apply करो बहुत अच्छी बनेगी यह हो गया आप देखिए टीसी सलाई भी complete हो गई अब चौथी सलाई चौथी सलाई में हम क्या करेंगे पहले फंदे को slip किया बाकी के सारे फंदे हम उल्टा उल्टा बुनकर complete करेंगे यह हमारी फोर्थ रो है चौथी सलाई तो छे सलाई की design है जिसमें हमारे चार सलाई तो complete हो गए दो सलाई हमारी white से complete हो गई और दो हमारी red से तभी दो हमारी बाकी है चौथी सलाई complete अब आज आईए फिप्त रो पाचमी सलाई पाचमी सलाई को भी हम ऐसे उल्टा-उल्टा बुनकर कम्प्लीट करेंगे पहले फंदे को स्लिप करेंगे और बाकी के सारे फंदे को हम उल्टा-उल्टा बुनकर कम्प्लीट करेंगे यह हमारी फिप्त रो है पाचमी सलाई हो गई अब देखिए six row, छटी सलाई आपको ध्यान से देखने हैं, छटी सलाई हमारी डिजाइन बनेगी, इसके बाद आपको बार बार वही रिपीट करना है, तो छटी सलाई, तो क्या किया था हमने, पहले दो फंदे को बुना था, पहले हमने दो फंदे को बुना है, और सीधा ब ठाके हम भीच वाले फंदे से साथ ऐसे ही बुने यह, हो गया, अब फिर से क्या करेंगे, एक, दो, तीन, तेन फंदे हमने बुन लिया, यह आगया बीच का फंदा, अब इसे फिर से हम इस फंदे के साथ बुन लेंगे, यह ऐसे हो गया, अब फिर से वही तीन फंदा, एक दो तीन अब फिर से इस फंदे को उठा कर इसके साथ बुन लेंगे यह यह है यूटूब पर यह डिजाइन पहली बार है आप चाहे जितना डिजाइन सर्च कर लीजिए आपको यह डिजाइन पहली ही बार देखने को मिलेगी क्योंकि यह डिजाइन अपने मन से बनाया है क्योंकि हम ऐसे कुछ न कुछ करते रहते हैं कि आपको अलग से कुछ बढ़ने को मिल जाए देखने को मिल जाए और बहुत ही अच्छी यह डिजाइन पल्टे की भी नहीं फूलिश लेचिवल भी है अब हो गया सिक्स रो कंप्लीट हो गई अब आये सेबेंध रो सेबेंध रो में फिर से हमको आपको यही कलर लगाना है पूरी सलाई को उल्टा उल्टा बुनेंगे मतलब जैसे आपको मैंने बताया कैसे हॉइट कलर से पहले उल्टे की तरफ से सुरू किया था तो यह कलर लगाया था अब पूरी सलाई को उल्टा बुना था अब फिर से आपको यही पहली सलाई से छटी सलाई तक रिपीट करना है आपको सफेद कलर लगाना है पूरी सलाई को उल्टा उल्टा बुनना है फिर चेंज नहीं करना है 2 फंदा मुनना है, 3-1 बुनना, 3-2 सलिप करना है जैसे मैंने मतब जिसे पहली सलाई से छटी सलाई तक आपको मैंने बताया है, वैसे ही आपको बार-बार rippeat करना है और अगर आपको color change करना है, तो अब ये जो color हमने लगाय है आप इसके बाद दूसरा कलर लगा सकते हो तो जब आप यही बार बार रिपीट करोगे तो यह पैटरन कम्पलीट होगा देखिये बनने के बाद कितना सुंदर लग रहा है यह देख रहे हो और बिल्कुल देखिये यह पलटता नहीं होगा बिल्कुल यह तो फ्रेंट्स कमेंट करें, टेक कियर, बाँ बाई